हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि phonepe Kaise chalaye। आज के इस वीडियो को देखकर आप पूरी डिटेल्स में यह समझ जाएंगे कि phonepe कैसे चलाया जाता है और phonepe से कैसे अपने एटीएम कार्ड को ऐड किया जाता है और phonepe से कैसे किसी भी अपने कंटेक्ट को मोबाइल नंबर के थ्रू पेमेंट किया जाता है या फिर कैसे अकाउंट के थ्रू पेमेंट किया जाता है, आप इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में जानेंगे। सो सबसे पहले आप प्लीज़ फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। हमारे इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग और बैंक से रिलेटेड वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको phonepe एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जाकर phonepe एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले phonepe को चालू करने के लिए यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर है वही मोबाइल नंबर आप यहाँ पर डालेंगे। तो चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालकर इसमें लॉगिन कर लेता हूँ। चलिए हम अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर एक प्रोसीड का बटन दिख जाएगा, आपको सिंपली यहाँ से प्रोसीड कर देना है। और प्रोसीड जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपसे कुछ परमिशन मांगा जाएगा, परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखेगा लॉगिन विथ ओटीपी का बटन, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप लॉगिन विथ ओटीपी पे क्लिक करोगे आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो यहाँ पर आप कुछ सेकंड तक वेट करेंगे। यहाँ पर आपके पास 40 सेकंड का टाइम रहता है, ओटीपी ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा या फिर आपको ओटीपी देखकर डालना होगा। अब यहाँ पर देखिए ओटीपी ऑटोमेटिक फिल हो चुका है। अब हमें यहाँ से परमिशंस को अलाउ करना है। अब सारे परमिशंस को अलाउ कर देंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक आप अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। अब आपको बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए आपके पास एटीएम कार्ड होना चाहिए। देखिए बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए आपको ऐड बैंक अकाउंट वाले बटन पर क्लिक करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो इसका यहाँ पर दिया गया है ऐड बैंक अकाउंट का बटन, आपको सिंपली इसी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको बैंक सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। तो अगर आपका बैंक यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो आप यहाँ से क्लिक करेंगे या फिर आप यहाँ से सर्च बार में अपने बैंक का नाम यहाँ पर लिख देंगे। तो देखिए मेरा बैंक यहाँ पर है, बैंक ऑफ बड़ौदा। यहाँ पर आप लिख कर भी इसे सर्च कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ से अपने बैंक को सेलेक्ट करेंगे। ये आपके अकाउंट को यहाँ पर डिटेक्ट करेगा। अब यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर मैसेज आ चुका है बैंक की तरफ से। और यहाँ पर आप देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा, यहाँ से कोड भी आ गया। और यहाँ पर आपके ब्रांच की पूरी डिटेल्स आ जाएगी, आपका नाम और आपका आईएफएससी कोड यहाँ पर दिख जाएगा। उसके बाद आपकी यूपीआई आईडी यहाँ पर शो हो जाएगी, जो भी आपकी यूपीआई आईडी है आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर अगर आप यूपीआई आईडी को एडिट करना चाहते हैं, अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जो एडिट का बटन दिया गया है आपको सिंपली इस एडिट वाले बटन पे क्लिक करना है। एडिट वाले बटन पे क्लिक करके यहाँ पर नंबर रहता है, तो यहाँ पर जैसे कि आप कुछ भी डाल सकते हैं। तो चलिए यहाँ से मैंने अपना यूपीआई आईडी यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है।
अब यहाँ पर आपको प्रोसीड टू ऐड वाले बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोसीड टू ऐड का बटन है नीचे, आपको अब सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपका अकाउंट यहाँ पर लिंक हो जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं अकाउंट लिंक हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब चलिए हम यहाँ पर यूपीआई पिन बनाते हैं। यूपीआई पिन बनाने के लिए आपको नीचे एक सेट यूपीआई पिन का बटन दिख रहा होगा ब्लू कलर में, आप यहाँ पर देख सकते हैं सेट यूपीआई पिन, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप सेट यूपीआई पिन वाले बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा पॉपअप आएगा। यहाँ पर आपको अपनी कार्ड डिटेल्स डालने के लिए बोला जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अपनी मंथ और ईयर डालेंगे। उसके बाद आप आसानी से यहाँ पर अपना यूपीआई आईडी बना सकते हैं। तो आपके एटीएम कार्ड के लास्ट के जो सिक्स डिजिट है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर वो सिक्स डिजिट डाल देता हूँ। अब यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें फिल फिल करने के बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड का जो बटन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करेंगे, अब देखिए यहाँ पर ये आपके पिन को यहाँ पर क्रिएट करेगा। यूपीआई पिन आपका यहाँ पर क्रिएट होगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर भीम यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप अपने पिन को रीसेट करना चाहते हैं यानी कि दोबारा से एडिट करना चाहते हैं तो यहाँ रीसेट पिन पर क्लिक करके भी आप इसे रीसेट कर सकते हैं, दोबारा से एडिट कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर डन पे क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पर अकाउंट ऐड हो चुका है सक्सेसफुल। अब यहाँ पर प्रोफाइल पे क्लिक करके आप अपनी सारी डिटेल्स यहाँ पर देख सकते हैं। प्रोफाइल पे क्लिक करके आप यहाँ पर अपना क्यूआर कोड देख सकते हैं, यहाँ पर अपनी यूपीआई आईडी भी देख सकते हैं, यहाँ से एड्रेस और सारी चीज़ें। अगर आपको लैंग्वेज चेंज करना है तो यहाँ से आप लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि कैसे किसी को भी पैसे ट्रांसफ़र किया जाता है। तो पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले मोबाइल नंबर से ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पर टू कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करेंगे। टू कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर नाम सर्च कर देना है जिस बंदे को आप यहाँ पर भेजना चाहते हैं, जो आपके कॉन्टैक्ट में है और जो भी फ़ोन पे यूज कर रहा होगा उसी का यहाँ पर नाम शो होगा। तो यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ से सेंड वन का जो बटन आपको दिख रहा है, सबसे पहले आपको सिंपली एक रुपये भेजकर यहाँ से मैं दिखा देता हूँ। यहाँ सेंड वन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देखिए अब यहाँ पर आपको यूपीआई आईडी पूछा जाएगा। तो यहाँ पर जैसे ही आप यूपीआई आईडी डालकर यहाँ से राइट क्लिक करोगे और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ से आप देख सकते हैं कनेक्टिंग सिक्योरली, यहाँ पर payment one to SHASHI BHUSHAN successful, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि इसे क्लोज कर देना है। अब यहाँ पर आप देख लीजिए यहाँ पर मैसेज भी चल जा चुका है कि यहाँ पर एक रुपये उसके अकाउंट में जमा हो चुका है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि डन पे क्लिक कर देना है। अब अगर आप यहाँ पर इसकी हिस्ट्री देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी पूरी हिस्ट्री यहाँ से उसका नंबर। और यहाँ पर अगर दोबारा से आप ये इसे पे करना चाहते हैं तो पे अगेन पे क्लिक करके दोबारा से पेमेंट भी कर सकते हैं। और अगर आप शेयर करना चाहते हैं इसकी रिसीविंग तो यहाँ पर शेयर पे क्लिक करके आप शेयर भी कर सकते हैं। शेयर पे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं व्हाट्सअप, फेसबुक, ट्विटर, आप जहाँ भी शेयर करना चाहें शेयर कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर आपकी ट्रांजैक्शन आईडी भी दिखाई जाएगी, आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं, आपकी ट्रांजैक्शन आईडी यहाँ पर शो हो जाएगी। अब चलिए यहाँ से बैक आएंगे। अगर आपको किसी को भी यहाँ पर अकाउंट के थ्रू पैसे भेजना हो तो आप यहाँ पर टू अकाउंट पे क्लिक करेंगे। चलिए मैं बता देता हूँ कि कैसे आप किसी के भी बैंक अकाउंट के थ्रू आप पेमेंट कैसे कर सकते हैं। आपको यहाँ पर क्या करना है कि टू अकाउंट्स पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ऐड बेनिफिशियरी या सेंड ए मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे तो ऐड बेनिफिशियरी अकाउंट पे क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ से बता देता हूँ कैसे आपको सेंड करना है। अब यहाँ से जिस पर्सन को आप यहाँ पर पैसे भेजना चाहते हैं आपको सिंपली उसका बैंक सेलेक्ट करना है कि किस बैंक का अकाउंट है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर उसका अकाउंट नंबर यहाँ पर कंफर्म करेंगे, अकाउंट नंबर दोबारा से डालकर। उसके बाद यहाँ पर बैंक का I F S C code डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट होल्डर का नाम डालेंगे, यहाँ पर उसका फ़ोन नंबर डालेंगे और निक नेम डालकर हमेशा के लिए वो सेव हो जाएगा। और यहाँ से आप कन्फर्म पे नीचे आपको कन्फर्म का बटन यहाँ पर हाईलाइट होगा, आप यहाँ पर कन्फर्म पे क्लिक करके आसानी से पेमेंट कर सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है, चलिए वो मैं बता देता हूँ। यहाँ पर अगर आप बैलेंस चेक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर बैंक बैलेंस का एक बटन मिल जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको बैंक बैलेंस का बटन मिल जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप बैंक बैलेंस वाले बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप अपने अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे। चलिए यहाँ से अकाउंट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके बैंक अकाउंट का जो भी बैलेंस है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, अपना पिन डालेंगे, क्लिक करेंगे और आपके अकाउंट का बैलेंस यहाँ पर ये फैच करेगा और आपके अकाउंट का बैलेंस यहाँ पर दिखा दिया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके अकाउंट का balance, bank balance fetched successful. अब आपको यहाँ डन पे क्लिक कर देना है और यहाँ से बैक आ जाना है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं बैक आ चुके हैं, हम यहाँ पर बैक आ चुके हैं। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आप अगर आपको वॉलेट देखना है तो आप यहाँ phonepe वॉलेट पे क्लिक करेंगे। वॉलेट को एक्टिवेट करने के लिए यहाँ से आप phonepe वॉलेट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड यहाँ पर डालना होगा। पैन कार्ड डालकर आप अपने वॉलेट को एक्टिवेट कर सकते हैं।
अब अगर आप किसी को भी उसका क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करना चाहते हैं तो आपको कैसे क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करना है वो आप यहाँ पर देखिए। सबसे पहले आपको ऊपर यहाँ पर एक बेल आई जो घंटी का बटन है नोटिफिकेशन का, उसके बगल में एक स्कैनर का बटन आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर आप स्कैनर का बटन देख सकते हैं। आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ जो स्कैनर का बटन है आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और आप आसानी से क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करना
कर सकते हैं। यहाँ पर क्यूआर कोड स्कैनर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सामने स्कैनर ओपन हो जाएगा और यहाँ पर ये आसानी से डिटेक्ट कर लेगा कि ये किसका अकाउंट है, उसका यूपीआई आईडी यहाँ पर शो हो जाएगा, उसका नाम भी यहाँ पर शो हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अमाउंट डालना है, उसके बाद यहाँ पर आप जो भी मैसेज लिखना चाहते हैं कि आप किस लिए पेमेंट करना है, यहाँ पर आप लिखकर आसानी से पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर अमाउंट डालेंगे वन रुपी, यहाँ से एड ए मैसेज हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं फॉर फी, और आपको क्या करना है, यहाँ पर राइट क्लिक करना है और यहाँ से सेंड का जो ऑप्शन आपको नीचे दिख रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं एक सेंड का बटन है, आपको सिंपली सेंड वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड पे क्लिक करोगे आपसे ये यूपीआई आईडी पूछेगा, आप अपना यहाँ पर यूपीआई पिन डालेंगे। यहाँ पर यूपीआई पिन डालकर आप यहाँ से कंफर्म करेंगे और यहाँ पर आसानी से आप स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी और आप phonepe चलाना आसानी से सीख चुके होंगे। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना।